बोलिये सिदेश्वर महा देवकी जय वाला बक्त जनों श्रावण वास निमिते चाली रहेल आपने सीव कथा सीव कथानों आजे पाँचुम दिवस बला बक्त जनों गय कालने का थामा अपने सव ये जोयो हतूं केक अधम स्तेई जगतमा केवाता बधाज पापो करी चुके कोई रिते अने गती पण न थे शके पन एने प्रेम की सीव चरितल नुश्रवण करियू एने कारने मा भगवती उम्या जी ये एमने पोतानी सक्खी मा पोतानी स्थाना प्यूं आवो आजे ए चंचुला ए माताजी ने विनुती करी अने पोताना पतीने पन मक्ष गतिय पावे छे एने विशेशक था प्रेशरवण करिये सुत जी कहे छे है स्वनक एक दिवस पर्मा नंदमा निमगन थैली चंचुलाए उमा देवी पासे जई प्रणाम करया अने बनने हाथ जोड़िने स्तुती करवा लागी हे गिरजानंदेनी सकंध माताव में मानवय सदाय अपनी सिवा करी छे समस्त सुखोनो प्रदान करनार शंभूप्रिये आप ब्रह्म स्वरूप्यनी छो ब्रह्म अने विश्णो वगेरे देवताना आप आराध्य छो तमे स्वयाम गूण अने निर्गोण छो तमेज सुक्ष्म सच्चीदानंद रूपीनी आध्या प्रप्रूती छो तमेज संसारनी स्रुष्टी करो छो पालन करो छो अने साहार पन करो छो त्रणे इगुणो नो आश्रै पन तमेज छो ब्रह्मा विश्णो अने महेश की त्रण देवतावनु आवास्थान छो अने एमने उत्तम प्रतिष्ठा करनारा पराशक्ति पन आपज छो सुत जी कहेचे स्वनक जेन सदगती प्राप्त थाई गई हती ते चंचूला आरिते महेश्वर पत्नी उमानी स्थूति करीने नत मस्तके उभीरही चूप थाई गई एना नेत्रोमा प्रेमना अश्रुबिंदुवनी चड़ी लागी गई हेली जामी गई त्यारे करुणा मै शंकर प्रिया भक्त वस्सला पारवत्ति देविये चंचूलाने संबोधित करी खुबज प्रेम पुर्वक कहवा लाग्या सकी चंचूले सुन्दरी उतारे स्तूती थी अत्यंत प्रसन थाई गई चू बोल कईू वर्दान जोईये चे तारे तारा माटे हूं सर्वस्व कई आपी शकू चू कशूई अदे यह न थिया अने त्यारे चंचूला कहे चे ए निश्पाप गिर्जा कुमारी मारा पती बिंदूग आवक्ते क्या हशे हेमने केवी गती थाई हशे एहुँ जानती न थी कल्यान माई दिन वत्सले हुँ मारा ये पती ने जेरिते मले शकू एवो उपायाप करो महेश्वरी अहा देवी मारा पती एक शुद्र जातनी विश्या तरफ आसकत हता अने पापमा पडेला हता ये मारा पहलाज बृत्यू पाम्या हता कोण जाने अमने शीगती थाई हशे गिर्जा बुल्या बेटी तमारो बिंदुग नामनो पती बहु मूटो पापी हतो एनु अंतकरण दूशी थातू विश्या नो संग करनार ने महा मुड बृत्यू पची नरकमा पड़ियो अने अगणीत वर्षो सुदी नरकमा विवीद प्रकारना दुखो भोगवी ने ते पापात्मा पताना बाकी रहेला पापने भोगव माटे विंध्य परवत पर पिशाच थयो छे आवखते पनते पिशाच अवस्ता माज छे अने विवीद प्रकारना कलेशो सहन करी रहे छे ए दुश्ट त्याज वायूपान करी ने रहे छे अने सदाय सर्व प्रकारना कष्टो ने सहन करे छे सुत जी कहे छे हे सोनक गवरी देवीनी आवात सावडेने उतम व्रतनु पालं करनारी चंचूला ए वकत ते पतिना महा दुखे दुखी थाई गई पचि मनने स्थीर करीने ते ब्राह्मन पत्निये व्यतित रदैती महेश्वरीने प्रणाम करीने फरिति पुछिव ए महेश्वरी ए महादेवी मारा पर कृपा करो अने दुशियत कर्म करनार मारा ये दुष्ट पतिनो हवे उधार करो देवी कुछित बुद्धिवाला मारा ये पापात्मा पतिनी कया उपाई थी उत्तम गती थाई ते शिग्र जनाओ आपने मारा नमस्कार हो अने त्यारे पारवती जिये कहियो कि तारो पति जो शिव पुरानी पुणियमाई उत्तम कता सांबले तो बदी दूर गती माती मुक्त थाईने उत्तम गतीने प्राप्त करिश केश अमरुत समा मधूर अक्षरोत युक्त गौरी देवीना वचन आधर पुरवक सांबलेने हाथ जोडीने मस्तक नमावीने बारं बार पारवती जिने प्रणाम कर्या अने पोताना पतीना समस्त पापोती शुद्धी तथा उत्तम गतीनी प्राप्ती माते पारवत जिने आवी प्रातना करिके मारा पतीने शिव पुरानों श्रवन करवाने व्यवस्था थवी जोईए ये ब्राह्मन पत्नीनी वारं वार्नी प्रातनाथी शिव प्रिया गौरी देवीने बहु दयावी ये भक्तव सल्या महेश्वरी किर्जा कुमारिये भगवान सिव ने उत्तम किर्थुनों गान करनार गंदर्वराज तुम्रूने बोलावीने प्रसन्नता पुर्वक आप्रमाने कहिऊ ये तुम्रो तमारी पृती भगवान सिव माँ छे तमे मारा मन्नी बात जानीने मारा इच्छित कारियने सिद्ध करवावाला छो एटले हुँ तमने एक वात कहुचू तमारू कल्यान थाओ तमे मारिया सक्की साथे तरतज बिंध्य परवत पर जाओ क्या एक महा घोर और भयंकर पिशाच रहे छे एन उरुत्तांत तमे आरंभ थीज साबळो उतमने प्रसंटा पुर्वक कब साबळो उतमने प्रसंटा पुर्वक बदूज जनावुचू पुर्व जन्ममा ते पिशाच बिंदुग नाम नो ब्रामण हतो मारिया सक्की चंचुलानो पती हतो परंतु ते दुष्ट विश्या गामी थयो सनान संध्या वगेरे नित्य कर्मों छोड़ी ने अपवित्र रहवा लाग्यों क्रोधने लिदे एने बुद्ध्य पर मुढता छवाई गई हती तेने कर्तव्य पालन नो विवेक रहयो न हतो अबक्षा बक्ष करतो हतो सज्जनों द्वेश अने दुशीत वस्तोनों दान लेतो हतो आज एनु सभाविक कर्म बनी गई हतो ए अस्त्र शस्त्र लैफ अरतो अने हिंसा करतो हतो डाबे हाथे खावानों खातो हतो दीन जनोंने पिडा आपतो हतो क्रूरता पुर्वक अन्योना घरमा आग चापी देतो हतो चांडालो साथे ने प्रेम हतो दर्रोज विश्याना संपर्कमा रहतो हतो बहु दुश्ट हतो ते पापी पोतानी पत्रीनों थ्याग करेने दुश्टोना संग माज आनद मानतो हतो ने मरण सुधी दुराचार माज फसायेलो रहयो अन्तकालावता ते मरणने शरण थयो ने पापी ओनु जे भोग स्थान एवो भोर यम नगरमा गयो त्या घणा नरकने भोगवी ने ते दुश्ट जीव आ समये विंध्य परवत उपर पिशाच बनेलो छे त्या जे दुश्ट पिशाच कोताना पापोनो फड़ भोगवी रहयो छे ये तुम्बरो तमे एनी सामे प्रयत्न पुर्वक सीव पुराणनी एद दिव्य कथानो प्रवचन करो एद दिव्य कथा परम पुणिय मैं तथा समस्त पापोनो नाश कर नारी छे सीव पुराणनी कथानो श्रवण सर्व उत्कृष्ट पुणिय करम छे एना थी एनु रदै शिगरज समस्त पापोती शुद्ध थाई जेशे अने प्रेत्योरी माती मुक्त थाई जेशे इद दुर्गती माती मुक्त थवाथी बिंदुग नामना पिशाचने मारी आगनाती विमान पर बेसाडी ने तमे भगवाण सीव नी सम्मेपे लईयाओ सुत जी कहे चे एशोनक महेश्वरी उमाना आप्रकारना अदेश पर गंदर्वराज तुम्भुरू मनमाने मनमा अबव प्रसन छया एमने स्वयमना भाग्यनी सराना प्रशंशा करी त्यार पछी ये पिशाचनी सती साधिवी पत्मनी चंचु लानी साथे विमान पर बेसारे ने नारदना प्रियमित्र तुम्भुरू जडप्ती विंद्याचल परवत पर गया ज्या पिलो पिशाच रहतो हतो त्या जैने तेमने पिशाचने जोयो एनो शरीर विशाळ हतो मुखनो दाडीनो भाग बहु मोटो हतो ये गडिकमा हसे गडिकमा रडे गडिकमा उच्वड कुद करी लेतो हतो एनी आकुरुती खुबज विकराड़ाती भगवान शिवनी उत्तम किर्तिनो गान करनार महाबली तुम्भुरु ये ए अत्यांत भयंकर पिशाचने पाशोती जकडियान बांधी लीतो त्यार पची तुम्भु ये शिवपुराणी कथा वाचवानो निश्चय करी ने महोच सव युक्त स्थान अन्य मंडप पगेरेनी रचना करी एटला माज संपुर्ण लोकमा खुबज जड़कती वो प्रचार थई गयो के देवी पार्वती जीने आगना थी एक पिशाचना उद्धार करवाना हेतु थी स्रीव पुराणी उत्तम कथानू श्रवण करावा माटे तुम्भु विंध्य परवत पर गया चे पचितो आकता सांबडवाना लोपे करी ने तना बदा देवर्सी पन तरत अज त्यां पोहुची गया आदर पुर्वक सिव पुराण सांबडवा माटे आवेला श्रुता जनों नो इपरवत पर खासो बहु मोटो अद्बूत कल्यान कारी समाजे कत्र थे गयो पचितुम्गुरु ये तो पिशाचने पाशोमा बांधीने आसन पर बेसाड़ो अने आथमा विणा लै गवरी पतिनी कथानों गान शरु करियो प्रथम अर्थाथ विश्वेश्वर सहीता थी मांडे ने सात मी वायु सहीत्या सुधी महात्मै सहीत सीवपुरानी कथानों तेमने स्पष्ट वर्णन करियो साते सहीताओ सहीत सीवपुराननों आदर पुर्वक्ष्रवन करिने ते बदाज श्रोता पूर्ण तहकरुतार्थ थाई गया ए परम पुणियमै सीवपुरान साबलीने पिला पिशाचे पोताना बदाज पापो दोई नाख्या अन्ने पैशाची जे शरीर हतु तेनों त्याग करी दिदो पचितो तरतज एनो रूप दिविय बने गयू अंग कांती गौर वर्ण नी थाई गयू शरीर पर स्वेत वस्त्र तथा स्वेत प्रकारना पुरुशोतित आभोशनों एना अंगोने शोभाव ते त्री नेत्र धारी चंदर शेखर रूप थाई गयू आरिते दिव्य देह धारी थाईने श्रिमान विंदूग पुतानी प्राण वल्लबा चंचूला नी साथे स्वयम पान पारवति वल्लब शिव जिना गुणगान करवा मांडियू एनी स्ट्री ने आरिते दिव्य रुप्ती शुशोबित जोई पेला बधा देवर्सी बहु मोटा अश्चरियमा गरकाव थाई गया एम नोचीद परबानन ती परिपुरुन थाई गयू पगवान महेश्वर्नु ती अध्वु चरित्र सावडी ने ती बधाज शुरुता परम पुतार्थ थाई ने प्रेम पुरुवक सीव जीनु यशोगान करता करता पोताना धामे रवाना थे गया दिवियरूप धारी श्रिमान बिंदुग सुन्दर विमान पर पोतानी प्रियतमानी पासे बेसी ने सुख पुरुवत आकाश्मा स्थित थैने शुविर योगतू त्यारपची महेश्वर ना सुन्दर अने मनोहर गुणो नुगान करता करता पोतानी प्रियतमा चंचुला तथा तुम्बरु साथे बिंदुग ब्रामन तरतज सिव धाम्मा पोँची गयो त्या भगवान महेश्वर ने पारवती देविय प्रसन ता पुरुवक बिंदुग नो खुब सत्कार करयो ने पोतानो पार्शद बनाविली दो एनी पत्नी चंचुला पारवती जिनी सकी थे गया ये धनी भूत जोती स्वरु परमा नंदमै सनातन धाममा अवी चल निवास्पामी ये बन्ने दंपती परम सुखी थे गया सिव पुराण मद्ये इति अध्याय पाँच मो थयो